Hare Krishna dear students, open the page number 33 of your essential English book. आज हम चैप्टर नंबर फाइव का वोकेबलरी पार्ट सॉल्व करेंगे। Read the following letters and words. नीचे जो आपको लेटर्स और वर्ड्स दिए गए हैं उन्हें आप अच्छे से रीड करिए। हमें क्या करना है, इन्हें अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करके लिखना है। इट मीन्स जो लेटर्स या जो लेटर्स पहले आते हैं उन्हें आप पहले लिखेंगे और बाद में आने वाले लेटर्स को उनके अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग आप लिखेंगे। Okay, write each of the following sets in alphabetical order. नीचे नीचे दिए गए आपको जो लेटर्स और वर्ड्स के सेट दिए गए हैं उन्हें आपको उनके अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से अरेंज करना है। नंबर वन देखिए, L C T R F. तो जो लेटर पहले आता है उसे हम पहले लिखेंगे। पहले कौन सा लेटर आता है? सी, तो हम पहले सी लिखेंगे। फिर सी के बाद कौन सा लेटर आएगा? सी डी ई एफ। यहाँ एफ है तो हम एफ लिखेंगे। एफ के बाद कौन सा लेटर आएगा इनमें से? एल। इसके बाद आर और लास्ट में आएगा टी। ठीक है, आप ए ए टू जेड लेटर्स को देखते हुए कि कौन सा लेटर्स पहले आएगा उसे पहले लिखेंगे और उनके अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग जो लेटर बाद में आता है उसे बाद में लिखेंगे। नंबर टू पर देखिए, U M Z W N. तो यहाँ कौन सा लेटर सबसे पहले आएगा? एम। एम के बाद एन, तो यहाँ एम के बाद आप एन लिखेंगे। एन के बाद N O P Q R S T, इनमें से कोई भी लेटर नहीं है यहाँ पर। टी के बाद यू, यू आपको यहाँ पे दिया गया है तो आप यू लिखेंगे, एम एन यू। इसके बाद कौन सा लेटर आएगा? वी डब्ल्यू, तो यहाँ वी नहीं है लेकिन डब्ल्यू है तो पहले डब्ल्यू लिखेंगे आप। एक्स वाई एंड जेड, यहाँ पर जेड है तो लास्ट में आप जेड लिख देंगे। ओके, तो इस तरह से आपको इन्हें अरेंज करना है। थर्ड देखिए, ये जो सारे वर्ड्स हैं सारे ही एफ से स्टार्ट हो रहे हैं। अगर पहला जो जो लेटर है सारे वर्ड्स में सेम है तो हम सेकंड लेटर से देखेंगे कि सेकंड लेटर अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग कौन सा पहले आएगा। Okay, R R R R and I. तो अल्फ़ाबेट्स में पहले कौन सा आता है? आई आता है, तो एफ आई आर इन सभी में है।
F I R कौन सा आएगा third? F I R third letter देखिए कि थर्ड में, थर्ड वाले जो लेटर्स है उनमें अल्फ़ाबेटिकल अकॉर्डिंग कौन सा पहले आएगा? एफ़ आई आर और फोर्थ क्या आएगा? ई फायर। इस तरह से हम इन्हें अरेंज करेंगे। तो पहला वर्ड कौन सा आएगा? फायर। अब आप सेकंड वर्ड चूज करने के लिए देखिए एफ तो सभी में है। अब अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग are वाला ही आएगा, एफ आर, क्योंकि इन सभी में आर है। अब देखिए कि थर्ड वाला लेटर कौन सा पहले आएगा? एफ आर आई, आई वाला पहले आएगा, तो F R I G H T ये सेकंड प्लेस पर आ जाएगा। थर्ड देखिए कौन सा आएगा इसके बाद, एफ आर, इसमें भी आई है, एफ आर आई, तो F R I double L ये वाला आ जाएगा थर्ड पोजीशन पर। इसके बाद एफ आर, आप थर्ड लेटर से आप देखिए कि कौन सा पहले आ सकता है, तो पहले आएगा F R O W N, okay. और लास्ट जो रिमेनिंग है क्या है, एफ आर वाई, क्योंकि जो वाई अल्फ़ाबेट है वो बहुत लास्ट में आता है, वाई के बाद सिर्फ आता है जेड, तो कौन सा लास्ट में आएगा, एफ आर वाई फ्राई। इसी तरीके से आप ये जो फोर, फाइव और सिक्स नंबर हैं ये आप खुद सॉल्व करेंगे, ओके। वीडियो को अच्छे से देखिए, आपको अल्फ़ाबेट्स अच्छे से आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप इन्हें अरेंज करिए, ओके। हरे कृष्णा।